Hello everyone, welcome to studytube. आज है 16 जुलाई और 16 जुलाई के इस डेट से जो भी महत्वपूर्ण MCQ बनते हैं मैं आप तक लेकर आया हूं। चलिए पहले प्रश्न से स्टार्ट करें। उससे पहले आपके लिए ये एक प्रश्न है जिसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में लिख करके देना है। प्रश्न है, जीएसटी के तहत किस राज्य ने सबसे ज़्यादा प्रति व्यक्ति पूंजी संग्रह किया है? इस प्रश्न का उत्तर आपको देना है। इनमें से कौन सा राज्य है, इसका उत्तर आप जरूर दें कमेंट बॉक्स में। पहला हमारा प्रश्न है, खान मंत्रालय ने, जो खान मंत्रालय है और इसके जो मंत्री हैं उनका नाम है नरेंद्र सिंह तोमर, हाल ही में खानों और खनिजों का चौथा राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? खानों और खनिजों का चौथा राष्ट्रीय सम्मेलन ये आयोजित किया गया है इंदौर में। इंदौर ये मध्य प्रदेश के अंदर है। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है और इंदौर वो शहर है जो स्वच्छता सर्वेक्षण 2018 के अनुसार सबसे साफ शहर घोषित किया गया था और सबसे अच्छा जो प्रदर्शन किया था राज्यों में वो है झारखंड। तो ये इंदौर मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश के जो सीएम है वो है शिवराज सिंह चौहान और यहाँ के जो गवर्नर है वो है आनंदीबेन पटेल। अब ये जो चौथा राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ था इसमें कुछ और बातें भी हुई। सबसे पहली बात, एक बुक यहाँ रिलीज की गई जिसका नाम था, जिसका नाम है aluminium the future metal. Aluminium the future metal इस बुक को रिलीज किया यूनियन माइंस मिनिस्टर यानी कि जो हमारे खाद्यान्न मंत्री हैं नरेंद्र सिंह तोमर। और ये बुक लिखी गई किसके द्वारा? ये लिखी गई नालको के जो सीएमडी प्लस चेयरमैन है यानी कि डॉक्टर तपन कुमार चांद के द्वारा। नालको का फुल फॉर्म होता है नेशनल एल्यूमिनियम कंपनी लिमिटेड। ठीक है, तो यहाँ से देखिए एक तो प्रश्न पीछे था कि कहाँ आयोजित किया गया, दूसरा प्रश्न बुक का नाम, तीसरा प्रश्न ये ऑथर का नाम, चौथा प्रश्न किसके द्वारा रिलीज की गई। अब पांचवा प्रश्न यहाँ से देखिए, जो नालको है यानी कि नेशनल एल्यूमिनियम कंपनी लिमिटेड, इन्होंने एक ऐप लॉन्च करी। ऐप का नाम है नमस्या। नमस्या ये मोबाइल ऐप है किसके लिए? माइक्रो और स्मॉल एंटरप्राइजेस के लिए। तो ये हो गया पांचवा प्रश्न, यानी कि फाइव इन वन हो गया। ठीक है, तो इसे आप ध्यान में रखें। उस एक प्रश्न के जरिए ये पांच प्रश्न आपको ध्यान में रखना है। हाल ही में विश्व सीमा शुल्क संगठन यानी कि वर्ल्ड कस्टम्स ऑर्गेनाइजेशन के एशियाई प्रशांत क्षेत्र के उपाध्यक्ष यानी कि क्षेत्रीय प्रमुख कौन बना है? ये बना है भारत। ये वर्ल्ड कस्टम्स ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर है ब्रुसेल्स में। ठीक है, ब्रुसेल्स ये राजधानी है बेल्जियम की और बेल्जियम एक वेस्टर्न यूरोपियन कंट्री है जहाँ की करेंसी है यूरो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पूंजीभूत रूप में 900 करोड़ रुपए से अधिक की महत्वपूर्ण परियोजनाओं का उद्घाटन और आधारशिला कहाँ रखी है? ठीक है, 900 करोड़ रुपए की परियोजनाएं और आधारशिला रखी है। ये कहाँ रखी है? ये रखी है उत्तर प्रदेश के वाराणसी में। उत्तर प्रदेश के सीएम है योगी आदित्यनाथ और यहाँ के गवर्नर हैं राम नायक।
उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है और लखनऊ गोमती नदी के किनारे सिचुएटेड है। और उत्तर प्रदेश वो राज्य है जहां भारत में सबसे ज़्यादा गन्ने का उत्पादन होता है। दूसरे स्थान पर है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र उत्तर प्रदेश ऊपर नीचे होता रहता है, लेकिन लेटेस्ट मैं बता रहा हूँ कि उत्तर प्रदेश अभी है सबसे ज़्यादा गन्ने का उत्पादन करता है भारत में। और उत्तर प्रदेश वो राज्य भी है जिसके पास सबसे ज़्यादा जनसंख्या है पूरे भारत में, ठीक है। तो जो जनगणना 2011 के अनुसार भारत का सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला राज्य है उत्तर प्रदेश, और दूसरा है महाराष्ट्र, तीसरा है बिहार। विश्व युवा कौशल दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 15 जुलाई को, यानी कल के डेट में मनाया जाता है ये 15 जुलाई। पहली बार 2015 में मनाया गया था। हाल ही में विंबलडन चैंपियनशिप के महिला एकल फाइनल में सात बार की चैंपियन सेरेना विलियम्स को हराकर किसने अपना पहला विंबलडन खिताब जीता है? ये जीता है एंजेलिक कर्बर ने। एंजेलिक कर्बर ने। ये कहाँ की रहने वाली है? ये रहने वाली है जर्मनी की, और जर्मनी की राजधानी है बर्लिन। जर्मनी भी एक वेस्टर्न यूरोपियन कंट्री है। बर्लिन राजधानी है यहाँ की और करेंसी यहाँ की भी है यूरो। और इस खेल का आयोजन हुआ लंदन में। लंदन कहाँ की राजधानी है? ये है ब्रिटेन की, और जो ब्रिटेन की करेंसी है ये है पाउंड स्टर्लिंग। निम्नलिखित में से किस देश ने अपना लॉन्ग मार्च टू सी प्रक्षेपण स्थल से, प्रक्षेपण स्थल यहाँ जहाँ से रॉकेट लॉन्च होती है, जहाँ से सैटेलाइट लॉन्च होती है, उस स्थान का नाम है ये लॉन्ग मार्च टू सी। तो यहाँ से पाकिस्तान के लिए एक रिमोट सेंसिंग लाइट जिसका नाम है पी आर एस एस वन, इसके अलावा पाकिस्तानी दो सैटेलाइट लॉन्च की, यानी कि प्रक्षेपण प्रक्षेपण किया। ये कौन सा है? ये है पाकिस्तान पे मेहरबान चाइना। यानी चाइना का ये जो सैटेलाइट लॉन्च लॉन्चिंग साइट है, यानी कि लॉन्ग मार्च टू सी, यहाँ से पाकिस्तानी दो सैटेलाइट को लॉन्च किया, प्लस पाकिस्तान के लिए चाइना ने सैटेलाइट, खुद का सैटेलाइट लॉन्च किया पाकिस्तान के लिए, remote sensing satellite. Remote sensing satellite का मतलब होता है कि वो सैटेलाइट से इमेज देता है अर्थ का। तो इन इस केस में पाकिस्तान का पिक्चर देगा ये सैटेलाइट, रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट। तो हमारा आंसर क्या है? ये है चाइना। चाइना की राजधानी कहाँ है? बीजिंग। और बीजिंग में हेडक्वार्टर है शंघाई कॉर्पोरेशन, एससीओ, एससीओ का हेडक्वार्टर। और सबसे इंपॉर्टेंट चाइना की करेंसी, यहाँ की करेंसी है रिग मिन बी। इसके अलावा एक और भी करेंसी होती है, लेकिन वो मैं आपको यहाँ नहीं बताऊंगा। मैं आपको बोलूँगा कि आप रिंग मिन बी ही ध्यान में रखें, क्योंकि यही पूछा जाता है एग्जाम में। नेक्स्ट है, इंटरनेट की आज़ादी से संबंधित किस सेवा को भारत में आरंभ किए जाने के लिए भारत सरकार ने मंजूरी दे दी है? ये है नेट न्यूट्रलिटी। नेट न्यूट्रलिटी, देखिए नेट मतलब वही नेट जो हम लोग यूज करते हैं, और न्यूट्रलिटी मतलब क्या होता है? उदासीन, ना इधर ना उधर, बीच में। तो नेट न्यूट्रलिटी एक एग्जाम्पल में समझाता हूँ। मान लीजिए दो साइट्स हैं, एक साइट्स हैं ए एक वेबसाइट है ए और दूसरा है बी, और एक टेलीकॉम कंपनी है लेट सपोज वोडाफोन। अब वोडाफोन वाले को क्या करता है, ये वेबसाइट ए कुछ पैसा देता है। पैसा इसलिए देता है कि आप क्या कीजिए कि हमारे वेबसाइट पे जो भी यूजर्स आएंगे उसको उसका नेट फास्ट कर दीजिए, काफ़ी स्पीड बढ़ा दीजिए। बी पैसा नहीं दिया है तो वोडाफोन कंपनी क्या करती है कि इससे पैसा लेकर के और इसके जो यूजर्स हैं जो इस पे जा रहे हैं इस वेबसाइट पे, उसका नेट काफ़ी फास्ट कर देता है, लेकिन इसका स्लो कर देता है क्योंकि इसने पैसा नहीं दिया है। तो नेट न्यूट्रलिटी का मतलब यही होता है कि ये जो आप भेदभाव कर रहे हैं पैसे लेकर के, एक वेबसाइट को काफ़ी अच्छा स्पीड दे रहे हैं, दूसरे को दे ही नहीं रहे हैं, दूसरे का नेट स्लो कर दे रहे हैं। तो ऐसा नहीं करना है, सबको बराबर हक दीजिए, सबको बराबर स्पीड दीजिए, इक्वल स्पीड दीजिए। पैसे लेकर के किसी का फास्ट किसी का स्लो मत कीजिए। तो ये है नेट न्यूट्रलिटी। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा, पसंद आया तो पक्का है ज़रूर लाइक कीजिएगा, आपका लाइक हमारे लिए बड़ा सपोर्ट होता है। और शेयर कर दीजिए वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जहां आप कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको लगता है ये वीडियो काफ़ी यूजफुल है तो, और बेल आइकन को दबाइए हमारे नए और लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day.